तो दोस्तों, बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं जो वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ वो आपको पसंद आ रहे हैं और उसके अनुसार आप सफल भी हो रहे हैं। आज के इस सत्र में मैं चर्चा करने जा रहा हूँ कि मैनेजमेंट का एक फार्मूला है स्वॉट, S W O T. उस फार्मूले को अपना करके आप कैसे अपनी कमजोरियों और अपनी अच्छाइयों, अपनी शक्तियों का आकलन कर सकते हैं। और एक बार कमजोरियों और शक्तियों का आकलन कर लें तो कहीं भी सफल होना बहुत आसान होता है। विशेष करके ऐसे मित्र जो हर बार परीक्षा तो देते हैं, कहीं एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर से रह जाते हैं, वे समझ नहीं पाते कहाँ कमी रह गई। उन मित्रों के लिए यह फॉर्मूला बहुत ही लाभदायक है। ऐसे मित्र जो सफलता की राह पे बढ़ना चाह रहे हैं पर यह समझ नहीं पा रहे हैं कैसे आगे बढ़ा जाए, उन मित्रों के लिए भी यह वीडियो काफ़ी लाभदायक है। तो मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को अंत तक देखें। यदि आप अंत तक इस वीडियो से जुड़े रहे तो मुझे पक्का यकीन है कि आने वाले समय में आप सिर्फ अनुवादक की परीक्षा नहीं, किसी भी परीक्षा में बैठें, आप पूर्णतः सफल होंगे और सफलता के परचम लहराएंगे। सबसे पहले मैं जो बात करने जा रहा हूँ उस फॉर्मूले का नाम है स्वॉट, S W O T. स्वॉट का मतलब होता है कि इसके चार रूप हैं और उन चारों में से आपको एक-एक अलग-अलग चीज़ की व्याख्या करनी है अपने अनुसार। एस फॉर स्ट्रेंथ होता है। सबसे पहले आप यह आकलन करें कि आपके अंदर स्ट्रेंथ क्या है, आपकी ताकत क्या है, आप में अच्छाइयाँ क्या हैं। जैसे मान लीजिए आप अनुवादक के परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहला आपके पास स्ट्रेंथ क्या होगा कि आपके पास भरपूर समय है और आप समय दे पाएंगे इस परीक्षा की तैयारी के लिए। दूसरा आपका स्ट्रेंथ क्या होगा, हो सकता है आपका कोई ट्रेनर हो या आपका कोई ट्यूटर हो, आपका कोई शिक्षक हो जो आपको इस दिशा में शिक्षा दे रहा हो, प्रेरणा दे रहा हो और बेहतर दे रहा हो, सबसे बेहतर दे रहा हो, वो आपका स्ट्रेंथ है। मान लीजिए आज के समय में आपके पास अच्छी-अच्छी पुस्तकें उपलब्ध हो, व्याकरण की पुस्तक, एस्से लिखने की पुस्तक, अनुवाद की पुस्तक, वो आपका स्ट्रेंथ है। तो आप पहले बैठ करके शॉर्ट फार्मूला के अनुसार आप अपने स्ट्रेंथ को लिखिए। बिना लिखे आप अगर आकलन करना चाहेंगे तो मुझे नहीं लगता कि उतनी सफलता मिलेगी जितनी आप चाहते हैं। अब एक बार आपने अपने स्ट्रेंथ सारे लिख लिए सीरियली, मेरे पास ये ये स्ट्रेंथ है, सारी चीज़ें जो आपको लाभ दे रही है, जो आपको प्रेरणा दे रही है और जो बल दे रही है। स्ट्रेंथ के बाद आपको लिखना है अपनी वीकनेस। यह जो पक्ष होता है मित्रों, वीकनेस में आकर के सभी लोग अपना वीकनेस छुपाना चाहते हैं, अपनी कमजोरियां छुपाना चाहते हैं और वो चीज़ कहीं लिखते नहीं हैं।
लेकिन मैं ये कहूँगा जब आप अपना आकलन कर रहे हो तो आपको अपना वीकनेस भी, अपनी कमजोरियां भी लिखनी चाहिए। आप किसी से साझा तो कर नहीं रहे हैं। अब आप अनुवादक की परीक्षा के परिप्रेक्ष्य में यदि हम देखें तो आपके अंदर क्या कमी है वो देखिए। कमी देखने के लिए मैं आपको कहूँगा कि एक टेस्ट मैंने भी डिज़ाइन किया है, अगर आपको लगता है तो आप टेस्ट के लिए nine three three zero nine three seven nine three five पे डॉक्टर राजेश जी से संपर्क कर सकते हैं। तो आप एक टेस्ट खुद ही करिए या अपने ट्रेनर से कहिए, वो आपको एक टेस्ट देगा। उस टेस्ट में इस परीक्षा के संबंध में, इस परीक्षा के जो विषय वस्तु हैं उसके अनुसार जो प्रश्न आते हैं वो प्रश्न हो, आप उनको हल करें। हल करने के बाद आप जब आकलन करेंगे तो आप देखेंगे कि इस इस चीज़ में मेरी कमी हो रही है। जैसे मान लीजिए अगर टेंस में कमी आ रही है, आप ओरल या वर्बल एप्टीट्यूड में आपकी कमी आ रही है, आप संज्ञा या सर्वनाम नहीं कर पा रहे हैं, आप वाच्य नहीं कर पा रहे हैं, इस तरह से जिस विषय में आपकी कमजोरी हो रही आप उसको लिखें। इंग्लिश ग्रामर कमज़ोर है, मैं लिखूंगा मेरे इंग्लिश ग्रामर कमज़ोर है, मेरी हिंदी व्याकरण कमज़ोर है, वो लिखिए। उसके बाद स्ट्रेंथ वीकनेस के बाद आप अपॉर्चुनिटीज़ देखेंगे। अपॉर्चुनिटीज़ तो आपके पास अवसर क्या है, आप कब तक परीक्षा देंगे और कब तक चयन होने के आसार हैं, उसमें आपको और अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, अगर ssc नहीं तो कोई और सही। ये जब आप ये तीन असेसमेंट जब आप कर लेंगे तो इसमें 90% आपका काम हो जाएगा, और 90% जब आपका काम हो जाएगा तो बच गया 10%, वो टी है, टी फॉर थ्रेट्स। आपके थ्रेट्स क्या हैं। जैसे मान लीजिए आज के समय में कहीं एक वैकेंसी निकलती है तो वहाँ हज़ारों लोग आवेदन करते हैं, वो आपके थ्रेट्स हैं, आपके कंपटीटर बाज़ार में बहुत अधिक हैं। आपके साथ पढ़ने वाला आपका दोस्त आपके लिए थ्रेट हो सकता है, क्योंकि वह कैसे पढ़ता है वो आपको जानकारी नहीं होती और वो आपसे अच्छा कर सकता है। इस तरह से और क्या थ्रेट हो सकता है, मान लीजिए आपको परीक्षा देने जाना है, परीक्षा केंद्र आपके घर से बहुत दूर है, किराया भाड़ा बाकी चीज़ें जो हैं वो थ्रेट हैं। आप पढ़ नहीं पा रहे हैं, पढ़ने के समय आपको घर का कोई काम याद आ जाता है, दैट इज़ योर थ्रेट. इन चारों चीज़ों का जब आप आकलन कर लेंगे तो फिर धीरे-धीरे एलिमिनेट करना शुरू करेंगे। मेरी वीकनेस क्या है पहचाने, आप उसको दूर करने का प्रयास करिए। मेरे थ्रेट्स क्या हैं, उससे कैसे ओवरकम किया जाए, कैसे उनसे निपटा जाए, ये करेंगे तो आप इसमें भी सफल होंगे। ये जो मैंने स्वैट फार्मूला बनाया, इस फार्मूले को अगर अपना करके आप एक टेन डेज एजेंडा लीजिए। आज से मुझे लगता है थोड़े ही दिन बचे हैं, 9 नवंबर या मेरे ख्याल से उसी के आसपास आपके अनुवादक की परीक्षा का पहला सत्र है, अर्थात फेज़ वन होगा।
आपने यदि इन दस दिनों के अंदर अपना आकलन किया, आकलन करने के बाद उन कमियों को दूर किया और उस पर लग गए, तो समझ लीजिए सफलता आपके चरण चूमेगी। सबसे बड़ी बात यह है मित्रों, जैसे मान लीजिए आप टेस्ट पेपर सॉल्व कर रहे हैं, आप दस हज़ार बीस हज़ार टेस्ट पेपर सॉल्व कर ले रहे हैं, लेकिन एक ऐसी बिंदु है जहां जाके आप रुक जाएंगे। जैसे मान लीजिए आपको पता है कि का का प्रयोग, को का प्रयोग, कारक चिन्ह को का प्रयोग कहाँ नहीं करना चाहिए, नहीं पता है, नहीं पता है तो आप उसको दूर करिए। उसके लिए आपको कारक पढ़ना पड़ेगा। आप हजारों प्रश्न दे लें, आप रट लें, लेकिन वो प्रश्न नहीं आया तो आप फेल हो जाएंगे वहाँ। इसलिए व्याकरण के मूल भावना को समझें और व्याकरण पढ़िए। जैसे एक उदाहरण मैं देता हूँ, निर्जीव वस्तुओं के साथ को का प्रयोग नहीं करते। जैसे राजा ने पेड़ को काटा, वाक्य गलत हो जाएगा। अब ये जो वाक्य की अशुद्धि निकालनी है वहाँ भी ये काम आएगा, कारक चिन्ह पहचानना है वहाँ भी काम आएगा, और बाकी anuwad में भी तो यह काम आएगा ही आएगा। इस तरह से आप अपनी कमजोरियों को ढूंढिए और कमजोरी ढूंढने के बाद आप सही पुस्तक, आपकी जो स्ट्रेंथ है उसको लेकर के आप सही ढंग से तैयारी करिए। मुझे लगता है कि यदि आपको सफल होना है तो मेरा ये टेन डेज़ का जो एजेंडा मैं आपको बता रहा हूँ, इसका अनुसरण करिए और सफलता की राह पर आगे बढ़िए। मित्रों, यदि संदेश अच्छा लगा हो तो जैसे मेरे पिछले वीडियोस को आपने बहुत लाइक किया, इसी तरह मैं निवेदन करूंगा कि ये जो थम्स अप का निशान रहता है, अंगूठा ऊपर वाला, वह निशान ज़रूर दबाएं ताकि पेपर वन से पहले मैं आपको अच्छी-अच्छी बातें बता सकूं जो आपको सफलता के शीर्ष तक पहुंचाए। जुड़े रहिए और साथ ही अपने मित्रों को भी हमारे वीडियो से जुड़ने का अनुरोध करिए। धन्यवाद।